दोस्तों, आप सभी को गणेश चतुर्थी की ढेर सारी शुभकामनाएं और हार्दिक बधाइयां। आज 31 अगस्त 2022 को गणेश चतुर्थी कई मायनों में बहुत ही खास होने वाली है। यानी केवल आज अकेले चतुर्थी तिथि नहीं, बल्कि 31 अगस्त से 9 सितंबर के बीच 7 दिन तक अच्छे योग भी बन रहे हैं। मतलब कि दोस्तों, इन 7 दिनों में आप गणपति जी की पूजा अर्चना तो करेंगे ही, साथ ही आपके लिए कई शुभ काम जैसे नए बिजनेस की शुरुआत, नया घर खरीदना, वाहन खरीदना, ये सभी काम भी आप कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, 300 साल बाद बेहद ही दुर्लभ संयोग में गणेश स्थापना होने जा रही है। 10 दिन तक आप शुभ मुहूर्त का फायदा ले सकते हैं। इसके अलावा हम जानेंगे गणेश चतुर्थी पर किन राशियों की किस्मत बदलने वाली है और साथ में हम आपको बताएंगे गणेश चतुर्थी पर आप ये खास 3 तरह के उपाय करके अपने लिए सुख समृद्धि और अपार धन की प्राप्ति के लिए उपाय कर पाएंगे। तो एक एक करके जानेंगे इन तमाम बड़े अपडेट्स को। शुरुआत करते हैं आज 31 अगस्त के खास होने के जो दो बड़े कारण है। वो पहला कारण यह कि इस साल वो सारे योग संयोग बन रहे हैं जो गणेश जी के जन्म पर बने थे, यानी दिन बुधवार है, तिथि चतुर्थी और नक्षत्र भी चित्रा, और साथ ही मध्याह्न काल यानी दोपहर का समय। और यही वो समय था, संयोग था जब पार्वती जी ने मिट्टी के गणेश बनाए थे और शिव जी ने उसमें प्राण डाले थे। इसके अलावा भी दोस्तों कुछ दुर्लभ और शुभ योग बन रहे हैं जो आज 31 अगस्त से लेकर 9 सितंबर तक गणेश उत्सव के दौरान बने रहेंगे। इसके अलावा इन 10 दिनों में हर रोज कोई ना कोई शुभ योग बनेगा और इसमें आप इन्वेस्टमेंट से लेकर व्हीकल खरीदी तक कई शुभ काम भी कर पाएंगे। और साथ ही एक ऐसा दुर्लभ योग भी बन रहा है जो पिछले 300 सालों में नहीं बना। तो एक एक तारीख का अपडेट हम आपको बताते हैं। 31 अगस्त यानी बुधवार को गणेश स्थापना, खरीदारी और नई शुरुआत का आज विशेष मुहूर्त है। इसके अलावा 1 सितंबर गुरुवार को ऋषि पंचमी व्रत, प्रॉपर्टी, व्हीकल, ज्वेलरी और अन्य खरीदी के लिए भी शुभ दिन रहेगा। 2 सितंबर शुक्रवार को कार्तिकेय पूजा, फ्लैट बुक करने और हर तरह की खरीदी के लिए शुभ मुहूर्त है। 3 सितंबर शनिवार को दुर्वाष्टमी, राधाष्टमी, अमृत योग होने से नई शुरुआत के लिए भी शुभ दिन रहेगा। 4 सितंबर रविवार को नई शुरुआत और प्रॉपर्टी में निवेश के लिए शुभ मुहूर्त है। 5 सितंबर सोमवार को भगवान विष्णु जी के दशावतारों की पूजा और जमीन और मकान खरीदने के लिए शुभ दिन रहेगा। वहीं 6 सितंबर मंगलवार को एकादशी व्रत और हर तरह की खरीदारी का मुहूर्त रहेगा। 7 सितंबर बुधवार को वामन पूजा, प्रॉपर्टी खरीदी, कंस्ट्रक्शन, नौकरी और बिजनेस में नई शुरुआत का मुहूर्त भी है। 8 सितंबर गुरुवार को प्रदोष व्रत और व्हीकल खरीदारी के लिए शुभ दिन रहेगा। और साथ ही 9 सितंबर शुक्रवार को गणेश विसर्जन और व्हीकल खरीदी का मुहूर्त है। यानी इस बार गणेश उत्सव के दौरान नवमी तिथि घट रही है, फिर भी गणपति महोत्सव पूरे 10 दिनों का ही रहेगा। और इन दिनों सूर्य, बुध, गुरु और शनि अपनी ही राशियों में रहेंगे। पिछले 300 सालों में ऐसा नहीं हुआ है। इसके अलावा बात करें तो इस बार गुरु ग्रह से देह स्थूल योग भी बन रहा है और इसे आसान भाषा में लंबोदर योग भी कहा जाता है, जो कि गणेश जी का ही एक नाम है। वही दोस्तों आपको बता दें गणेश चतुर्थी पर इन राशियों की किस्मत भी बदलने वाली है। गणेश चतुर्थी का पर्व भगवान गणपति को समर्पित होता है और ये त्योहार हर साल भाद्रपद के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को मनाया जाता है। इन राशियों पर भगवान गणेश काफी ज्यादा मेहरबान रहने वाले हैं। कर्क राशि से जुड़ा अपडेट है। भगवान गणेश की कर्क राशि के जातकों पर विशेष कृपा रहेगी और इनकी कृपा से इनकी नौकरी में तरक्की और व्यापार में मुनाफा होगा। वृश्चिक राशि पर भगवान गणेश जी की कृपा से इन्हें नए जॉब के ऑफर मिल सकते हैं। जो लोग नौकरी कर रहे हैं उन्हें प्रमोशन मिल सकता है और व्यापार में वृद्धि होगी। साथ ही नए व्यावसायिक संबंध भी बन सकते हैं।
वहीं तुला राशि में व्यापार और करियर में अच्छी सफलता मिल सकती है। सारे काम बिना किसी रुकावट के होंगे। आपको बता दें, गणपति स्थापना के शुभ मुहूर्त है लाभ अमृत सुबह छह बजकर नौ मिनट से नौ बजकर अठारह मिनट तक। इसके अलावा सुबह दस बजकर तिरपन मिनट से दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट तक। वहीं चर सुबह दोपहर तीन बजकर छत्तीस से शाम छह बजकर पैंतालीस मिनट तक। वैसे आपको स्थापना का मध्यान्ह में श्रेष्ठ मुहूर्त बताते हैं। मध्यान्ह के समय गणेश जी प्राकट्य हुए थे, इसलिए स्थापना और पूजा का श्रेष्ठ समय इसे ही माना गया है। सुबह ग्यारह बजकर अट्ठावन मिनट से दोपहर एक बजकर तैयलीस मिनट तक वृश्चिक लग्न में स्थापना हो सकेगी। अब आपको बताते हैं दोस्तों, गणेश चतुर्थी पर कुछ खास उपाय भी कर सकते हैं। गणेश चतुर्थी के दिन नहा धोकर भगवान गणेश जी की विधिवत पूजा करें और गुड़ में शुद्ध घी मिलाकर भोग लगाएं और इसके बाद इसे किसी गाय को खिला दें। भगवान की कृपा से अपार धन की प्राप्ति हो सकती है। साथ ही गणेश चतुर्थी के दिन गुड़ की छोटी छोटी इक्कीस गोलियां बना लें और इन गोलियों को दुर्वा के साथ गणेश जी के चरणों में अर्पित करें। ऐसा करने से आप पर गणेश जी की विशेष कृपा बनी रहेगी। साथ ही पीले कपड़े में ग्यारह गांठ दुर्वा और एक गांठ हल्दी लेकर एक पोटली बना लें और इस पोटली को गणेश चतुर्थी के दिन से लेकर अगले दस दिनों तक इसकी पूजा करें और दसवें दिन पूजा के बाद इसे तिजोरी में रखें और ऐसा करने से आपको कभी पैसों की कमी नहीं होगी। तो ये दोस्तों गणेश चतुर्थी से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण अपडेट जो आप लोगों के लिए जरूरी थे। उम्मीद करते हैं आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी कर लीजिए और घंटी वाला आइकन भी दबा दीजिए ताकि ऐसे ही काम के वीडियो जब भी आएंगे तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।